नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। पार्ट वन और पार्ट टू में हमने Nepal में स्थित कुछ प्रसिद्ध स्थलों के बारे में जानकारी हासिल की थी। तीसरे पार्ट में आज हम और कुछ प्रसिद्ध स्थलों के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। जैसे ही हम लोग Nepal यात्रा शुरू करेंगे उससे पहले गोरखनाथ मंदिर का दर्शन करेंगे, जो कि गोरखपुर भारत में स्थित है और यह गोरखनाथ जी को समर्पित है, जिन्हें Nepal के संस्थापक गोरखनाथ के रूप में पूजा जाता है। गोरखनाथ मंदिर उत्तर प्रदेश के गोरखपुर नगर में स्थित है। बाबा गोरखनाथ के नाम पर इस जिले का नाम गोरखपुर पड़ा है। गोरखनाथ मंदिर के वर्तमान महंत श्री बाबा योगी आदित्यनाथ जी हैं, जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी हैं। मकर संक्रांति के अवसर पर यहाँ एक माह चलने वाला विशाल मेला लगता है, जो खिचड़ी मेला के नाम से प्रसिद्ध है। गोरखनाथ मंदिर का निर्माण गोरक्षनाथ मंदिर गोरखपुर में अनवरत योग साधना का क्रम प्राचीन काल से चलता रहा है। ज्वाला देवी के स्थान से परिभ्रमण करते हुए गोरक्षनाथ जी ने आकर भगवती राप्ती के तटवर्ती क्षेत्र में तपस्या की थी और उसी स्थान पर अपनी दिव्य समाधि लगाई थी, जहां वर्तमान में श्री गोरखनाथ मंदिर श्री गोरक्षनाथ मंदिर स्थित है। नाथ योगी संप्रदाय के महान प्रवर्तक ने अपनी अलौकिक आध्यात्मिक गरिमा से इस स्थान को पवित्र किया था, अतः योगेश्वर गोरखनाथ के पुण्य स्थल के कारण इस स्थान का नाम गोरखपुर पड़ा। मंदिर का निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी में हुआ था। मंदिर का मुख्य द्वार उत्तर की ओर है। मंदिर के गर्भगृह में गोरखनाथ की चतुर्भुज मूर्ति विराजमान है। मंदिर के परिसर में कई अन्य मंदिर और मठ भी हैं। मंदिर के पास एक कुंड भी है, जिसे गोरखनाथ कुंड कहा जाता है। गोरखनाथ मंदिर एक प्रमुख हिंदू तीर्थस्थल है। यह मंदिर नाथ संप्रदाय के अनुयायियों के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। मंदिर प्रतिदिन हजारों श्रद्धालुओं और पर्यटकों की भीड़ से गुलजार रहता है। विंध्यवासिनी माता मंदिर पोखरा में स्थित है और यह एक प्रमुख धार्मिक स्थल है जो मां दुर्गा को समर्पित है। यह मंदिर शहर का सबसे पुराना मंदिर है और इसे स्थानीय लोगों और देशभर से आने वाले भक्तों द्वारा समान रूप से सम्मानित किया जाता है। मंदिर देवी विंध्यवासिनी को समर्पित है, जो हिंदू धर्म में एक शक्तिशाली देवी है। देवी विंध्यवासिनी को काली का अवतार माना जाता है, जो शक्ति और विनाश की देवी है। मंदिर में देवी विंध्यवासिनी की एक सुंदर मूर्ति है जो तांबे से बनी है। मंदिर का निर्माण कब हुआ था, इसकी कोई निश्चित जानकारी नहीं है। हालांकि ऐसा माना जाता है कि यह मंदिर सोलहवीं शताब्दी में बनाया गया था। मंदिर का वर्तमान स्वरूप उन्नीसवीं शताब्दी में बनाया गया था। मंदिर में कई अन्य देवी देवताओं की मूर्तियां भी हैं, जिनमें भगवान शिव, भगवान विष्णु, भगवान गणेश और भगवान कार्तिकेय शामिल हैं। मंदिर के परिसर में एक सुंदर उद्यान भी है, जो श्रद्धालुओं और पर्यटकों के लिए एक लोकप्रिय स्थान है। हर साल हजारों लोग इस मंदिर के दर्शन करने आते हैं। मंदिर में साल भर कई धार्मिक उत्सव मनाए जाते हैं, जिनमें नवरात्रि और दशहरा शामिल हैं। मंदिर में जाने का सबसे अच्छा समय सुबह या शाम का है, जब मंदिर में कम भीड़ होती है। मंदिर में प्रवेश निःशुल्क है। मंदिर तक पहुंचने के लिए आप टैक्सी, बस या रिक्शा ले सकते हैं। मंदिर शहर के केंद्र से लगभग दो किलोमीटर दूर है।
सेटी जॉर्ज नदी Nepal के पश्चिमी हिमालय में स्थित एक प्राकृतिक गहरा खाई है जो पोखरा के पास स्थित है और विशाल पाथरों के साथ एक आश्चर्यजनक दृश्य प्रदान करता है। यह नदी महाकाली नदी की एक सहायक नदी है। सेटी जॉर्ज खाई की लंबाई लगभग 100 किलोमीटर और गहराई लगभग 2000 मीटर है। ये खाई दुनिया की सबसे गहरी खाइयों में से एक है। सेटी जॉर्ज खाई का निर्माण हिमनदों के कटाव से हुआ है। हिमनदों ने इस खाई को लाखों वर्षों में काट दिया है। खाई के किनारे खड़ी चट्टानें हैं। इन चट्टानों की ऊंचाई कई सौ मीटर तक है। सेटी जॉर्ज खाई एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। यहाँ पर ट्रैकिंग, कैंपिंग और अन्य साहसिक गतिविधियों का आनंद लिया जा सकता है। सेटी जॉर्ज खाई के आसपास के क्षेत्र में कई प्रकार के वन्यजीव पाए जाते हैं। इनमें हिमालयी भालू, तेंदुआ, हिरण, लोमड़ी आदि शामिल हैं। सेटी जॉर्ज खाई Nepal की प्राकृतिक सुंदरता का एक अद्भुत उदाहरण है। ये खाई देश के लिए एक महत्वपूर्ण पर्यटन और जैव विविधता स्थल है। यहाँ सेटी जॉर्ज खाई के बारे में कुछ और रोचक तथ्य दिए गए हैं। खाई का नाम ब्रिटिश खोजकर्ता सर सेंट जॉर्ज ट्रेवेलियन के नाम पर रखा गया है। खाई के किनारे कई प्राचीन बौद्ध मंदिर और गुफाएं हैं। खाई के आसपास के क्षेत्र में कई प्रकार के दुर्लभ और लुप्तप्राय पौधे पाए जाते हैं। सेटी जॉर्ज खाई Nepal की एक अनमोल धरोहर है। ये खाई देश की प्राकृतिक सुंदरता और जैव विविधता का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। देवी का जल पोखरा के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक है और यह एक प्राकृतिक झरना है जो विचित्रता और प्राकृतिक सौंदर्य के साथ आता है। ये झरना मां गंगा को समर्पित है और माना जाता है कि इसका पानी पवित्र है। देवी का जल झरना लगभग 100 मीटर ऊंचा है और यह पोखरा शहर से लगभग 15 किलोमीटर दूर है। झरना दो धाराओं में बहता है जो एक साथ मिलकर एक सुंदर दृश्य बनाती हैं। झरने के आसपास का क्षेत्र घना जंगल है और यहाँ कई तरह के पक्षी और जानवर पाए जाते हैं। देवी का जल झरना एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है और यहाँ हर साल हजारों पर्यटक आते हैं। झरने के पास एक मंदिर भी है जहाँ पर्यटक मां गंगा की पूजा कर सकते हैं। झरना देखने का सबसे अच्छा समय मानसून के दौरान होता है, जब झरना अपने पूरे चरम पर होता है। इस समय झरने से गिरता हुआ पानी एक अद्भुत दृश्य प्रस्तुत करता है। देवी का जल झरना पोखरा शहर के दर्शनीय स्थलों में से एक है। यहाँ आने वाले पर्यटकों को ये झरना अवश्य देखना चाहिए। झरने का नाम देवी झरना इसलिए पड़ा क्योंकि माना जाता है कि यह झरना मां गंगा को समर्पित है। गुप्तेश्वर महादेव गुफा, पोखरा, Nepal. गुप्तेश्वर महादेव गुफा Nepal के पोखरा शहर में स्थित एक प्राकृतिक गुफा है। यह एक प्राचीन हिंदू धार्मिक स्थल है जो भगवान शिव को समर्पित है। ये गुफा डेविस फॉल के पास स्थित है और डेविस फॉल का पानी इसी गुफा से होकर गुजरता है। गुप्तेश्वर महादेव गुफा को Nepal की सबसे लंबी गुफा माना जाता है।
ये गुफा लगभग 2950 मीटर लंबी है और इसका प्रवेश द्वार उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया गया था। गुप्तेश्वर महादेव गुफा का इतिहास बहुत पुराना है। कहा जाता है कि यह गुफा 16वीं शताब्दी में कुछ स्थानीय लोगों द्वारा खोजी गई थी। गुफा के भीतर शिव और अन्य हिंदू देवताओं को समर्पित कई मंदिर और मूर्तियां हैं। इनमें महादेव और पार्वती, नागेश्वर और सरस्वती शामिल हैं। गुप्तेश्वर महादेव गुफा एक लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण है। यहाँ हर साल हजारों पर्यटक आते हैं। गुफा में घूमने के लिए टिकट की आवश्यकता होती है। गुप्तेश्वर महादेव गुफा पोखरा शहर से लगभग 10 किलोमीटर दूर स्थित है। गुफा तक पहुंचने के लिए आप बस, टैक्सी या ऑटो रिक्शा ले सकते हैं। गुफा का प्रवेश द्वार डेविस फॉल के पास स्थित है।
भारत के प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों की सैर करने के लिए श्री समर्थ नाना टूर्स के श्री प्रदीप कुंजीर सर और श्री मकरंद सर से संपर्क करें। Mobile number nine four zero five eight one double five six four और nine seven three zero double four five four zero nine.
स्वयंभू बुद्ध पार्क, ये पार्क स्वयंभूनाथ मंदिर के ठीक नीचे स्थित है और इसमें तीन बड़ी सुनहरी बुद्ध प्रतिमाएं हैं। ये प्रतिमाएं लैंडस्केप गार्डन में स्थित है और बहुत शांतिपूर्ण वातावरण प्रदान करती हैं। पार्क में प्रवेश निःशुल्क है और यह सुबह आठ बजे से शाम सात बजे तक खुला रहता है। बिग बुद्धा आइडल, ये प्रतिमा स्वयंभूनाथ मंदिर से थोड़ी दूरी पर स्थित है और यह Nepal में सबसे बड़ी बुद्ध प्रतिमा है। प्रतिमा सड़सठ फीट ऊंची है और इसे सफेद संगमरमर से बनाया गया है। प्रतिमा के चारों ओर एक बगीचा है और यह बहुत लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण है।
श्री समर्थ नाना टूर्स अँड ट्रॅव्हल सासवड आणि सावकारदादा प्रतिष्ठान वाघापूर यांच्या वतीनं श्री क्षेत्र Kathmandu येथील स्वयंभूनाथ येथील पायथ्याला असलेला या गौतम बुद्ध यांच्या स्टॅच्यूच्या जवळ आपल्या सर्वांचं हार्दिक स्वागत. अतिशय सुंदर तेजस्वी मूर्ती गौतम बुद्धांची आहे. या Nepalमध्ये आपण काल लुंबिनीला पाहिलंय, गौतम बुद्धाचं जन्मस्थान आहे, बरोबर. ते प्रतीक असलेलं, अहिंसेचं प्रतीक असलेलं हे ग-, हा गौतम बुद्धाचा या गोल्डन कलर मधला स्टॅच्यू पुतळा. त्याच्या शेजारी जर निरीक्षण केलं या बाजूला बघा, त्याचं एक कसं दिसतंय, त्रिशूल आहे, वर नाग दिसतोय, शेषनाग, शंकर, विष्णू, शंकर आहे, शंकर, शंकराची मूर्ती आहे. त्याच पद्धतीने या बाजूला कमळाच्या फुलासारखं दिसतंय पहा, पार्वती आहे.
शंकर पार्वती आणि मध्यभागी गौतम बुद्ध असं.
यह वीडियो हमें श्री समर्थ नाना टूर्स सासवड और सावकार दादा प्रतिष्ठान वाघापुर इनके सौजन्य से प्राप्त हुआ है। हमारा चैनल उनका आभारी है। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।